यहाँ के गए पढ़ने मेडिकल साइंस, लेकिन फिर कीड़ा तो बचपन से ही था, सफरिंग देख रहे थे। अब वही कीड़ा काटा होता है ना भाई हर लौंडे में और लौंडिया में, ये भारत में भी प्रॉब्लम है, कर कुछ रहे हैं लेकिन दिल किसी और में लगता है। जैसे मैं कर कोई और कोर्स रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ आर्किटेक्चर, लेकिन दिल मेरा किस में लगता है? फिलोसफी में। इस बंदे ने इनके दिमाग में एक सीड प्लांट कर दिया, कीड़ा डाल दिया बहुत खतरनाक वाला। वो था इंडियन फिलोसफी का कीड़ा, इंडियन फिलोसफी का सीड, जो कि आगे जाके बहुत बड़ा पेड़ बनने वाला था। और यहाँ से इनके माइंड में उपनिषद चलने लग गए। इन तीनों को इन्होंने मिला दिया और कुछ ओरिजिनल क्रिएट किया, जो आज ये जाने जाते हैं by the name Arthur Schopenhauer, one of the greatest philosophers of all time. तो भाई शुरू करते हैं आज का लेक्चर Arthur Schopenhauer पे। पहला लेक्चर है, मैं लेक्चर फ्लो बता देता हूँ तुम लोगों को। और सबसे पहले तो क्यों मुश्किल होती है कंटेंट क्रिएटर की लाइफ। मैं 22 मिनट मैंने बोला, बका खड़े होके मैं यहाँ पे लेक्चर दिया इससे पहले, जो कि तुम देख सकते हो। मैं लिख के पूरा यहाँ तक पहुँच गया था, तुम समझो कहाँ तक वो पढ़े हैं वहाँ तक पहुँच गया था। और बाद में देखा तो फोर के सेटिंग सेट हो गई होगी मोबाइल फ़ोन पे, और वो फोर के में आठ मिनट तक मैक्सिमम रिकॉर्ड होता है और बंद हो जाता है। मैं बीस बाईस मिनट तक खड़ा हुआ बोल रहा हूँ, चेक करना भी भूल गया और पूरा लेक्चर ख़राब। तो हम वापस से ये लेक्चर बना रहे हैं, आप लोगों के समक्ष ये लेक्चर रखेंगे। और शुक्रिया जो भी लोग कमेंट करके सजेशंस दे रहे हैं, जिन्होंने मेरे शॉर्ट के ऊपर सजेशन दी कि किस किस तरीके के वीडियोस के ऊपर हमें बनाना चाहिए और आ, किस, तो Arthur Schopenhauer ये इन भाई साहब ने आ, दिया था अपना, तो मैं इनका मेंशन कर दूंगा यहाँ पे। कमेंट कर रहे थे Arthur Schopenhauer पे वीडियो आ गया। फ्लो कैसा रहेगा? फ्लो सिंपल रहेगा। हम पहले लेक्चर में लाइफ स्टोरी कवर करेंगे उस फिलोसफर की, दूसरे लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे उनकी असली फिलॉसफी, जो शायद एक से दो लेक्चर खींचेगा खींचेगा और तीसरे लेक्चर में हम लोग कवर करेंगे कुछ फैक्ट्स। तो तुम लोग क्या कर सकते हो, यहाँ पे एक क्यू एन ए सेशन रहेगा वो उस फिलोसफर का। तो तुम लोग क्या कर सकते हो, कमेंट सेक्शन में जाओ, Arthur Schopenhauer की लाइफ से रिलेटेड जो भी तुमको डाउट्स है, जैसे बहुत लोग पूछते हैं is Arthur Schopenhauer nihilist या is Arthur Schopenhauer was Arthur Schopenhauer Buddhist, ऐसे ऐसे करके सवाल हैं, डालो। सेकंड लेक्चर में भी डालना और तीसरे में भी गूगल गूगल में मोस्ट सर्च क्वेरीज हम लेंगे, उसका आंसर थर्ड लेक्चर में देने की कोशिश करेंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो तुम भी दे सकते हो। और बाकी जो भी लोग सपोर्ट कर रहे हैं, जिन्होंने कॉन्ट्रीब्यूशन दिया, सब्सक्राइब किया और क्या कह सकते हैं, लाइक कर रहे हैं वीडियोस को, देख रहे हैं, थैंक यू सो मच। मज़ा आ रहा है, अब कंटेंट बनाने में मज़ा आ रहा है, लेकिन ऐसी भसड़ जब हो जाती है कि लेक्चर चलना बंद हो गया तो इरिटेशन अंदर में होती है। अब Arthur Schopenhauer की लाइफ के बारे में हम जानते हैं, ठीक है। पैदा हुए थे पैदा हुए थे जब हमारा जन्मदिन जिस महीने में आता है उसी जन्मदिन में ये भी पैदा हुए थे, ट्वेंटी सेकेंड फेब सत्रह सौ अट्ठासी, अट्ठासी बोलते हैं शायद, 1788 में इनका जन्म हुआ था और ये पैदा हुए थे पोलैंड में। और इस शहर में डांसिक करके है, इसकी प्रोनाउंसिएशन डांसिक है, शुरू ये जी से होता है प्रोनाउंसिएशन इसकी, डांसिक है, डांसिंग में पैदा हुए थे और डाइड 21 सितंबर 1860 में इनका देहांत हो गया था, वो हुआ था फ्रैंकफर्ट। तो ये जो फिलोसफर हैं, ये जो फिलोसफर, इनका देहांत हुआ था, कुछ रेस्पिरेटरी पल्मोनरी रेस्पिरेटरी फेलियर हो गया था तो इनका देहांत हुआ था। अब इनका जो मोस्ट प्रोमिनेंट वर्क है वो 1810 और 1818 के बीच में था। 1810 दस और 1818 के बीच में इनका सबसे ज़्यादा प्रोमिनेंट वर्क था। और ये फ्रैंकफर्ट में ही रहे थे अपनी लाइफ में, आखिरी जो इनका समय था लाइफ का, आखिरी फेज, और उसमें 45 इयर्स की जब ये एज में थे तब इनका काम रिलीज होना शुरू हुआ लोगों के सामने। थोड़ा सा इनकी लाइफ के बारे में जानते हैं। हमको लगता है कि भाई हर फिलोसफर एक सफरिंग के थ्रू गुजरता है, ए, एक गरीबी के थ्रू गुजरता है, एक उसकी पावर्टी फुल लाइफ होती है, बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है खाने पीने की, फैमिली बहुत ज़्यादा लोअर क्लास की होती है, तो वो फिलोसफी में घुसते हैं, ठीक है, उस स्ट्रगल के थ्रू। ऐसी मेंटालिटी है लोगों की, स्पेशली Arthur Schopenhauer के क्लास के फिलोसफर। लेकिन नहीं, ये वेल्थी फिलोसफर थे और इनको इनहेरिटेड वेल्थ मिली थी, जिसके बारे में हम आगे जानेंगे। इनहेरिटेड वेल्थ मतलब इनके, इनको अपने पिताजी की पूरी, इनके पिताजी बहुत बड़े बिजनेसमैन थे। अब इनके पिताजी का नाम था हेनरिच फ्लोरिस Schopenhauer, यहाँ लिखेंगे नहीं, 15-20 सेकंड उसी में चले जाएंगे। तो 1805 में, ठीक है, 1805 में, ये मैं मिटा देता हूँ, उनके पिताजी का देहांत हो गया था। अब ये भी बहुत बड़ी मिथ है, मिथ कह लो, मिथ तो नहीं, सॉरी, ये बहुत बड़ी कॉन्स्पिरेसी है ये। और ये कॉन्स्पिरेसी क्या है, 1805 में इनके पिताजी का देहांत हुआ था। अब लोग कहते हैं सुसाइड किया था इन्होंने, सुसाइड किया था, किसी को नहीं पता कैसे हुआ क्या नहीं हुआ, बस सुसाइड किया था इनके पिताजी ने। और इनके पिताजी बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, हेनरिच फ्लोरिस जो थे बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, एक रिपब्लिकन टाइप ऑफ बिजनेसमैन थे, फिलोसफर की तरह ही सोचते थे, बहुत बड़ा होल्ड था इनका यूरोपियन, यूरोप के ऊपर। और उसी वजह से तुम्हारे Arthur Schopenhauer की elementary pre schooling, elementary schooling बहुत ही अच्छी हुई। अब 1809 में, 1809 में Schopenhauer को उनकी सारी, अपने पिताजी की सारी वेल्थ, क्योंकि नेक्स्ट लीगल एयर वही थे, तो उनको सारी इनहेरिट हो गई। तो एक फाइनेंशियली फ्री थे, फिलोसफर थे, फाइनेंशियली फ्री फिलोसफर थे। जैसे फ्रेडरिक नीचा के बारे में हमने फर्स्ट लेक्चर ही कवर किया, सेकंड लेक्चर में कवर करेंगे। वो धर भटकते थे, उनको जो थोड़ी बहुत पेंशन मिलती थी यूनिवर्सिटी ऑफ बासल से, बासल से मिलती थी शायद, तो उसको, उस पर वो अपना खर्चा चलाते थे, गेस्ट हाउसों में रहते थे। लेकिन इनके लिए ऐसा केस नहीं था, बहुत अमीर थे। अब इनके पिताजी डांसिक जो हमने पढ़ा था, डांसिक से हट गए थे, जहां Arthur Schopenhauer पैदा हुए थे, और हैमबर्ग चले गए थे। डांसिक से हट के हैमबर्ग, हैमबर्ग चले गए थे। क्यों? क्योंकि प्रशिया ने उसको कैप्चर कर लिया था, एनेक्स कर लिया था, एनेक्स जो शब्द यूज करते हैं, कैप्चर कर लिया था। अब इसी वजह से इसी वजह से Arthur Schopenhauer ने बहुत चीज़ें अपने पिताजी से ली। Arthur Schopenhauer उनके पिताजी बचपन से, Arthur Schopenhauer पाँच छः साल या नौ साल की उम्र से ही फ्रेंच में फ्लुएंट है, इंग्लिश में फ्लुएंट है और बहुत ज़्यादा इंट्रीग थे, बहुत ज़्यादा फॉलो करते थे इंग्लिश और फ्रेंच कल्चर को, ठीक है। लेकिन डरते थे, एक खौफ था अंदर में भाई, एक हॉरर था, एक डर बैठा हुआ था कि भाई ये जो है प्रशियन कल्चर से काफ़ी ज़्यादा हॉरर था इनका। तो उनके पिताजी ने भी बहुत स्टेटमेंट्स वगैरह वगैरह दिए। अब एज पंद्रह में एज पंद्रह में इनकी फैमिली बहुत मूव करती थी। तो जब Schopenhauer पंद्रह साल के थे, पंद्रह साल के थे तो ये पांच कंट्रीज में घूमे, ठीक है, स्विट्जरलैंड, हॉलैंड, फ्रांस, इंग्लैंड और पांचवा एक और है, और ऑस्ट्रिया। इन पांच कंट्रीज में ये घूमे हैं, खूब मज़े करे हैं, खूब देखा है, वादियाँ देखी, लेक्स देखे, बर्फ़ देखी और और फॉरेस्ट देखे। लेकिन इन्होंने एक और चीज़ देखी, Schopenhauer के नोटिस में एक और चीज़ आई, वो थी सफरिंग। पंद्रह साल की उम्र में उनका पहला स्ट्राइक था माइंड में कि भाई ये क्या है। वहां से उन्होंने नोटिस में किया कि भाई खूबसूरती तो एक तरफ है लेकिन सफरिंग एक तरफ है, जो कि अब उनकी फिलोसफी में जानेंगे सेकंड लेक्चर में। सफरिंग देखी लाइफ की उन्होंने क्या होती है, वहां से उनका अंदर का थोड़ा फिलोसफर का कीड़ा काटना शुरू किया उनको। अब जो है उनके पेरेंट्स तो मूव कर रहे थे लेकिन उनको बोर्डिंग स्कूल भेज दिया था, Arthur Schopenhauer को बोर्डिंग स्कूल भेज दिया था। अब उस टाइम के बोर्डिंग स्कूल तो तुम ये मानो, उस टाइम के बोर्डिंग स्कूल होते ही अलग थे। पूरा रिलीजियस, तुम समझो conservative religious type of teaching वहाँ पे होती थी, जो कि उस वक्त का कल्चर था, बहुत ज़्यादा कल्चर वैसा था, रिलीजियस काइंड ऑफ टीचिंग होती थी। और स्टूडेंट से और जो वहाँ के बच्चे थे उनसे एक्सपेक्ट किया जाता कि भाई ये तमीज़ से पेश आए, जो हम कह रहे हैं वो वो करें ये। लेकिन Arthur Schopenhauer भाई इतने बड़े महान बाप के बेटे, थोड़े स्टबर्न थे, कॉन्ट्रास्टिंग नेचर थी, स्टबर्न विद हिज डिसीजंस कि नहीं तो नहीं, तो वो थोड़ा नेगेटिव इम्पैक्ट उन्होंने छोड़ दिया वहाँ के टीचर्स के ऊपर और आसपास लोगों के ऊपर, तो उनकी कोई दोस्ती भी नहीं थी। अब उन्होंने खुद को ये कह लिया कि भाई मैं इसलिए भी लोगों से दूर रहता हूँ कि मेरी इंटेग्रिटी विल बी लॉस्ट, मतलब मेरी खुद की पर्सनालिटी या मेरा कुछ शायद उनका होगा कि मैं इन्फ्लुएंस हो जाऊँगा, इसलिए वो लोगों से दूर रहते थे। अब या क्या वो खुद को छुपा रहे थे, इन द सेंस खुद की कमज़ोरी छुपा रहे थे, या फिर वो एक बहाना लेकर अपने को शील्ड कर रहे थे, वो कोई नहीं जानता। या अगर जानना भी है तो हम सेकंड लेक्चर में जानने की कोशिश करेंगे। अब उनको डिप्रेशन हो गया, डिप्रेशन के शिकार हो गए और उन्होंने अपनी काफ़ी चीज़ों में लिखा हुआ भी, एक लाइन भी ये कही हुई है कि I feel anxious of the things which might not exist. उनको फियर होने लग गया ऐसी चीज़ों से जो शायद ना हो या ना होती हैं। उस वजह से वो ओवर थिंकिंग करते थे, उस वजह से उनको एंग्जाइटी होती थी और उस वजह से उनको लॉन्ग टर्म में डिप्रेशन की शिकायत हो गई। अब आते हैं क्यों और बढ़ा ये सब, क्यों और ये सब बढ़ा। अब जो उनकी माता श्री थी, जो उनका नाम था जोहाना Schopenhauer, ठीक है, जोहाना Schopenhauer. अब ये इनका रिलेशन काफ़ी डिफरेंट है, ये औरत भी काफ़ी डिफरेंट, भैया बहुत रंग बिरंगी फैमिली थी, ये लेडी भी काफ़ी डिफरेंट थी। ये उस वक्त बहुत फेमस रोमांटिक नॉवेलिस्ट थी।
उस टाइम पे नॉवलिस्ट होना एक औरत के लिए बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि उस वक्त कल्चर औरतों के लिए बहुत ज़्यादा सॉलिड और कठोर था। भैया देखा होगा तुमने इन लोगों का कल्चर कैसा होता है भाई, डाइनिंग टेबल भी इतनी लंबी सी होगी। क्यों लंबी सी होगी? पच्चीस तरीके के तो छुरे कांटे हैं इन लोगों के, रोटियां होती हैं, ऐसे खाओ, ये एटिकेट्स वो एटिकेट्स, औरत ऐसे पेश आएगी वैसे पेश आएगी। भैया हम भारत, हाँ भारत की उस वक्त की भी, भारत में भी थी, भारत में भी थी एटिकेट्स, थी औरतों को लेकर, बट यहाँ बहुत ज़्यादा था। क्रॉशेट में रहना है, अगर तुम लोगों ने टेंथ तक इलेवेंथ तक हिस्ट्री पढ़ी होगी तो पढ़ा होगा कि फ्रेंच, फ्रांस में औरतें क्यों सप्रेस थी, क्या क्रॉशेट उनकी कमरें पतली हो जाती थी वगैरह वगैरह वगैरह। और हम यहाँ वही भारतीय लोग बैठ जाएं फैला के सामान, मुर्गी तोड़ने रोटी तोड़ने, ठीक है, सीन ऐसा था। तो इनकी माँ माताश्री बहुत, जो योहाना थी बहुत ज़्यादा सोशल बटरफ्लाई थी, लोगों में घुलती मिलती थी। अब इनका रिलेशन ना तो schopenhauer के साथ अच्छा था, Arthur Schopenhauer के, ना तो इनके फादर के हेनरिच के साथ अच्छा था, मतलब अपने हस्बैंड के साथ भी अच्छा नहीं था। और ये कहती थी शायद I do not possess a warm relationship with both of them. इस वजह से बीच में कुछ कुछ अनबन चलती रहती थी। और जब 1805 में schopenhauer के पिताजी का देहांत हुआ तो ये खुली चिड़िया बन गई, पूरी खुली कोकून से एक बटरफ्लाई समझो निकल गई। और इन्होंने एक सलॉन, इंटेलेक्चुअल सलॉन वो किया, इस्टेब्लिश किया। इंटेलेक्चुअल सलॉन मतलब जहाँ पे सारे इंटेलेक्चुअल लोग स्पेसिफिक शहर के, एक स्पेसिफिक देश के आएंगे, बैठेंगे, मिलेंगे, बातें करेंगे। वहाँ पे Arthur Schopenhauer इन्फ्लुएंस हुए। एक इंसान थे जिनका नाम था फ्रेडरिच, फ्रेडरिच <laughs> नीचा नहीं है, नीचा नहीं है, ये है निजूर। मैं लिखूंगा निजूर, तुम लोग खुद ढूंढना क्योंकि मेरे को इनकी स्पेलिंग नहीं मिली। मैं लिख दूंगा तो तुम लोग वही माइंड में छाप लोगे और गलत लिखोगे इधर उधर जाके। फ्रेडरिच निजूर, इन्होंने यहाँ से, इस बंदे ने इनके दिमाग में एक सीड प्लांट कर दिया, कीड़ा डाल दिया बहुत खतरनाक वाला। वो था इंडियन फिलोसफी का कीड़ा, इंडियन फिलोसफी का सीड, जो कि आगे जाके बहुत बड़ा पेड़ बनने वाला था। और यहाँ से इनके माइंड में उपनिषद चलने लग गए। यहाँ से इन्होंने इंडियन उपनिषद, जो हम लोग कहते हैं उपनिषद होते हैं, स्क्रिप्चर्स होते हैं, वहाँ यहाँ से उन्होंने पढ़ने शुरू करे। इतने ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो गए थे ये इंडियन फिलोसफी से Arthur Schopenhauer. अब 1814 एक और डार्क फेज, एक 1805 बहुत क्लोज थे अपने फादर से, पिताजी का देहांत हो गया। 1814, 1814 में एक और इनको स्ट्राइक लगा, वो था इनकी माँ ने इनको घर से निकाल दिया बाहर। बाहर बोला भैया आप निकल जाएं यहाँ से बाहर, बाहर पंजाब की तरफ बाहर बोलते हैं बाहर को, तो मैंने बोल दिया ऐसे ही, ठीक है। इसका मतलब ना तो हम पंजाबी है ना तो हम वहाँ से बिलोंग करते हैं। जोश जोश बाहर निकाल दिया घर से, किस रीज़न से वो नहीं पता, लेकिन बाहर निकाल दिया। और इन्होंने सब कुछ त्याग दिया schopenhauer ने, अपने फादर की जितनी भी दी हुई चीज़ें थी, दी हुई चीज़ें इन द सेंस बिजनेस छोड़ दिया, शायद पैसे रखे होंगे नहीं रखे होंगे पता नहीं, बिजनेस छोड़ दिया। तो दो झटके इनके लिए, दूसरा शायद झटका नहीं था बट बिजनेस छोड़ दिया। अब ये पढ़ने चले गए आगे फर्दर स्टडीज़ के लिए यूनिवर्सिटी ऑफ गॉटिंगन, ठीक है, यूनिवर्सिटी ऑफ गॉटिंगन। अब यूनिवर्सिटी ऑफ गॉटिंगन बहुत इंटरेस्टिंग यूनिवर्सिटी है। चौवालीस नोबल लॉरेट निकाले हैं इस यूनिवर्सिटी ने, बड़े बड़े physicist, mathematicians, political leaders, philosophers, Otto von Bismarck भी शायद यहीं के पढ़े हुए हैं। तो इनकी वेबसाइट पे जाके तुम चेक कर सकते हो अगर करना है तो। Arthur Schopenhauer भी यहीं के एलुमनी है। यूनिवर्सिटी ऑफ, अब ओ के ऊपर शायद दो डॉट होते नहीं होते पता नहीं, देख लेना। तो यूनिवर्सिटी ऑफ गॉटिंगन <clears throat> यहाँ के गए पढ़ने मेडिकल साइंस, लेकिन फिर कीड़ा तो बचपन से ही था, सफरिंग देख रहे थे। अब वही कीड़ा काटा होता है ना भाई हर लौंडे में और लौंडिया में, ये भारत में भी प्रॉब्लम है, कर कुछ रहे हैं लेकिन दिल किसी और में लगता है। जैसे मैं कर कोई और कोर्स रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ आर्किटेक्चर, लेकिन दिल मेरा किस में लगता है? फिलोसफी में। उनका भी सेम, मेडिकल साइंस पढ़ने गए, भटक गए भैया, फिलोसफी में घुस गए। वहाँ से उनकी जर्नी की शुरुआत हुई यूनिवर्सिटी ऑफ गॉटिंगन। अब वहाँ पे एक बंदे से ये मिले जो कि एक फिलोसफर था। अब देख के इनका नाम लिखना पड़ेगा, गॉटलॉब अर्न्स्ट शुल्ज, ये इनका नाम था। ये पहला वाला चेक कर लेना, कहीं मैंने मिस्टेक कर दिया। गॉटलॉब अर्न्स्ट शुल्ज, ये जो थे इंस्पायर्ड थे प्लेटो से और इमैनुअल कांट से। ये प्लेटो से और इमैनुअल कांट से इंस्पायर्ड थे। तो उन्होंने क्या किया, Arthur Schopenhauer को बोला भाई तुम भी यहीं से अपनी जर्नी की शुरुआत करो। अब यहाँ से इनकी असली फिलोसफी स्टार्ट हुई। अब कह सकते हो कि ये कुछ, कुछ इन्फ्लुएंस हो गए थे कहीं ना कहीं। इनकी जो असली फिलोसफी की थिंकिंग थी वो इन्फ्लुएंस हुई थी प्लेटोनिज्म और तुम्हारी कैंटिनिज्म की वजह से, ठीक है। जो बोलते हैं तुम्हारा प्लेटोनिज्म जो प्लेटो की है, हम मेटाफिजिक्स में प्लेटोनिज्म के ऊपर बात करने वाले हैं, तो सब्सक्राइब कर लेना अगर नहीं किया तो, वो लेक्चर के लिए प्लेटोनिज्म कवर होने वाला है। और ठीक है, इसको इन्होंने एक और चीज़ के साथ मिला लिया। क्या मिला लिया? याद करो जब इनकी माँ ने सलों खोला था, इंटेलेक्चुअल सलों, वहाँ पे किससे मिले थे? फ्रेडरिच निजोर से। वो जो कीड़ा था वहाँ से काटा वहाँ। अच्छा भैया, प्लेटोनिज्म, कांटिनिज्म, प्लेटोनिज्म, कांटिज्म और उपनिषद्स, इन तीनों को इन्होंने मिला दिया और कुछ ओरिजिनल क्रिएट किया जो आज ये जाने जाते हैं by the name Arthur Schopenhauer, one of the greatest philosophers of all time. एक न्यू थॉट प्रोसेस आइडियोलॉजी देने की कोशिश करी यूजिंग तुम्हारे प्लेटोनिज्म, कांटिज्म और उपनिषद्स। तो ये थी इनकी लाइफ। ये था पहला लेक्चर Arthur Schopenhauer पे, जिसने भी रिक्वेस्ट किया था, आपकी रिक्वेस्ट मुकम्मल कर दी गई है, पूरी कर दी गई है। और इसके ऊपर सेकंड लेक्चर आएगा Arthur Schopenhauer की, वो इनडेप्थ होगा, फिलोसफी के ऊपर आएगा। थर्ड लेक्चर तुम्हारे डाउट्स होंगे तो डाउट्स जरूर लिखना। And once again thank you everyone for supporting, जितना भी सपोर्ट दिखाया। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। चलो अब लग जाओ, किस पे, किस पे लगोगे भैया? काम पे लगोगे। चलो भैया कट लो।